स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूँ आपके लिए खेल जगत की बड़ी खबरें। इंडियन प्रीमियर लीग 2022 में आज चिर प्रतिद्वंद्वियों का मुकाबला होगा। रोहित शर्मा की मुंबई इंडियंस और रवींद्र जडेजा की चेन्नई सुपर किंग्स मुंबई के डीवाई पाटिल स्टेडियम में आमने-सामने होंगी। दोनों टीमों के लिए सीजन अच्छा नहीं रहा है और अंक तालिका में सबसे नीचे हैं। मुंबई इंडियंस 6 में से 6 मैच हार के साथ अंक तालिका में अंतिम स्थान पर है, जबकि चेन्नई सुपर किंग्स 6 मैचों में 2 अंकों के साथ उनसे ठीक ऊपर है। मुंबई के टूर्नामेंट में बने रहने के लिए उन्हें ये मैच हर हाल में जीतना होगा। मुंबई इंडियंस की टीम की बात करें तो तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह को टायमल मिल्स के साथ नहीं मिलने से टीम की ये स्थिति हुई है। जयदेव उनादकट, डेनियल सैम्स और बसिल थंपी ने भी निराश किया है। ऐसे में आज रिले मेरेडिथ को मौका मिल सकता है। वहीं मुरुगन अश्विन की जगह मयंक मारकंडे को मौका मिल सकता है। चेन्नई की बात करें तो क्रिस जॉर्डन की जगह ड्वेन pretorius को मौका मिल सकता है। वहीं मुकेश चौधरी की जगह राजवर्धन को खिलाया जा सकता है। वेस्टइंडीज के सीमित ओवरों के कप्तान कीरन पोलार्ड ने बुधवार को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। वो वर्तमान में इंडियन प्रीमियर लीग 2022 में मुंबई इंडियंस का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट करके संन्यास की घोषणा की। इसके साथ ही उनके 15 साल लंबे करियर का अंत हो गया। वर्ष 2007 में एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में पदार्पण करने वाले 34 साल के पोलार्ड ने अपनी आखिरी श्रृंखला भारत के खिलाफ खेली थी। पोलार्ड ने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम पेज पर घोषणा की, विस्तृत चर्चा के बाद मैंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने का फैसला किया है। 10 साल की उम्र में वेस्टइंडीज़ के लिए खेलना मेरा सपना था और मुझे गर्व है कि खेल के टी ट्वेंटी और एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय प्रारूप में मैंने 15 साल से अधिक समय तक वेस्टइंडीज़ का प्रतिनिधित्व किया है। कोविड 19 मामलों से प्रभावित दिल्ली कैपिटल्स ने बुधवार को गेंदबाजों की बदौलत पंजाब किंग्स को कम स्कोर पर समेटने के बाद डेविड वार्नर के अर्धशतक की मदद से इंडियन प्रीमियर लीग cricket match में 9 विकेट की आसान जीत दर्ज की। दिल्ली कैपिटल्स ने पहले अपने स्पिनरों की शानदार गेंदबाजी की मदद से पंजाब किंग्स को महज 115 रन के स्कोर पर समेट दिया। फिर सलामी बल्लेबाज वार्नर और पृथ्वी ने आक्रामक बल्लेबाजी करते हुए पहले विकेट के लिए तिरासी रन की साझेदारी निभाई। इससे टीम ने आसानी से 10.3 ओवर में एक विकेट पर 119 रन बनाकर जीत हासिल की। वार्नर ने 11वें ओवर की तीसरी गेंद को चौके के लिए भेजकर टीम को अंक तालिका में छठे स्थान पर पहुंचा दिया, जिसकी वजह से छह मुकाबलों में जिस जिसकी ये छह मुकाबलों में तीसरी जीत थी। आकर्षी कश्यप और प्रियांशु राजावत भारतीय बैडमिंटन संघ BAI के चयन ट्रायल में बुधवार को यहां क्रमशः महिला और पुरुष एकल में विजेता रहे, जिसके जिससे उनका आगामी राष्ट्रमंडल खेलों और एशियाई खेलों के लिए चुना जाना तय है। आकर्षी ने यहां इंदिरा गांधी स्टेडियम परिसर में राष्ट्रीय ट्रायल में अश्मिता चलिहा को कड़े मुकाबले में हराया, जबकि प्रियांशु ने ओडिशा ओपन विजेता किरण जॉर्ज को हराकर रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया। टूर्नामेंट में अजेय रही आकर्षी राष्ट्रमंडल खेलों की टीम में दो बार की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु के साथ दूसरी महिला एकल खिलाड़ी होंगी, जबकि प्रियांशु को एशियाई खेलों और थॉमस कप में देश का प्रतिनिधित्व करने का मौका मिलेगा। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।